कर्वा चौत पर सुहागे निस्त्रियों ने उप्वास रख किया चलनी से चंद्रदर्शन नमश्कार आप देख रहे हैं प्राइमी स्वेडिफोर आपको बताते चली की पौराडिक परंपरागत अनुसार कार्तिक वधी चतुर्थी को कर्वा चौत कह जाता है जिसमें सुहागे निस्त्रियों द्वारा दिन भर निर्जला ववास रख सायम काल को देरात्री में श्रिंगार करके श्री गड़ेश भगवान का पूजन अर्चन बंदन करते हुए अपने सुहाग की दिरगाई होने और सुक सम्रदी पाली की मंगल कामना करते हुए चलनी स चंद्रदर्शन किया पराणिक कथानुसार मानना है कि चलनी द्वारा चांद को देखने से जितने छिद्रों से चांद का दिदार किया जाएगा उतनी ही सुहाग की दिरगाई होने का फल प्राप्त होता है इसी मानेतानुसार छेत्र में बड़े ही भाव पूर्ण धंक से सुहाग इनिस्रीयों ने अपनी सुहाग की दिरगाई होने और सुक सम्रिद्दी संसकार मिलता रहे गड़ेश भगवान की पूजार चिना वंदन करते हुए चलनी से चंद्रदर्शन किया प्राइमी 24 से संजै कुमार सुखलिक रिपोर्ट